जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। अगर आप भी ये दवा का इस्तेमाल करते हैं तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। मैं डॉक्टर कपिल स्वागत करता हूँ आपका मेरे चैनल मेडिकोवेशन में। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको मेरे नए वीडियो की इंफॉर्मेशन मिलती रहे आसान भाषा में। चलो तो शुरू करते हैं। ये दवा का नाम है ranitidine, जिसका इस्तेमाल पेट और आंतों के अल्सर, पेट और सीने में होने वाली जलन, उल्टी और गैस एसिडिटी में किया जाता है। भारत में ranitidine के बहुत सारे पॉपुलर ब्रांड है, जैसे कि रेंटेक, एसिलोक, जेनटेक, आरलोक इत्यादि। भारत में 60% लोगों को गैस और एसिडिटी की तकलीफ है, इसीलिए ज्यादातर डॉक्टर इसे गैस और एसिडिटी में आपको लेने की सलाह देते हैं। वैसे तो ये दवा आपको बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से भी मेडिकल से मिल जाएगी, लेकिन अब आपको थोड़ा एहतियात बरतने की जरूरत है, क्योंकि FDA ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर ranitidine को लेकर चेतावनी जारी की है। इस आर्टिकल के जरिए इसने विश्व के देशों को ये दवा ना लेने की सलाह दी है। लेकिन क्यों, आइए जानते हैं। FDA America की एक सरकारी एजेंसी है जिसका काम है मार्केट में आने वाली दवा, खुराक, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट, एनिमल फूड की अच्छे से जांच पड़ताल करना है। अमेरिका में दवा बेचने से पहले FDA की परवानगी लेना जरूरी है, लेकिन हाल ही में FDA ने बताया कि एंटासिड टेबलेट ranitidine में एक ऐसा तत्व मिला है जिसे NDMA कहते हैं, मतलब N-नाइट्रोसोडिमिथाइलेमाइन। ये तत्व हमारे शरीर में कैंसर पैदा करने वाला तत्व है। इनकी वजह से लीवर, पेट, आंत, किडनी और प्रोस्टेट के कैंसर होते हैं। दोस्तों, मैं आपको डराना नहीं चाहता, लेकिन अब आपको सतर्क होने की जरूरत है, क्योंकि यूरोप, USA, Canada और हाल ही में बांग्लादेश ने भी ये दवा को बेचने पर प्रतिबंध लगा दिया है। वर्ल्ड लेवल पर इसे एक बहुत ज्यादा दबाव दिया जा रहा है, इसीलिए central drug standard control organisation ने इस मामले को लेकर डिटेल जांच के लिए एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई है। ये संस्था भारत में दवा की क्वालिटी, सेफ्टी और प्रभाव को कंट्रोल करती है। ये ranitidine की कई ब्रांड्स की जांच करेगी। तो अगर आप भी ये दवा का एसिडिटी के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो थोड़ा संभल जाइए और आप ranitidine के बदले दूसरी दवाइयों का इस्तेमाल करें, जैसे कि ओमिप्राजोल, राबीप्राजोल, इसोमेप्राजोल इत्यादि।
एक और बात, ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है. आप चाहे तो FDA की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके इस आर्टिकल को पढ़ सकते हैं. मैं इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा. ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे लोगों को पता चले कि एसिडिटी की ये दवा कैंसर का कारण है. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद.